हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल now railway में। दोस्तों, जैसा कि पता है आपको कि इस चैनल पर Railway विभागीय परीक्षा संबंधित सारी जानकारी आप लोग को उपलब्ध करवाई जाती है। दोस्तों, अभी से कुछ देर पहले southern Railway यानी कि चेन्नई जोन में जीडीसी की notification vacancy आ गई है। दोस्तों, बहुत से यार कैंडिडेट इसका वेट कर रहे थे, तो तीस सात दो हज़ार तेईस यानी अभी से कुछ ही देर पहले यह notification जारी हुआ है। आइए सारा डिटेल देख लेते हैं, मेन मेन पॉइंट को, किस वैकेंटी vacancy की मेन मेन पॉइंट क्या है, क्योंकि अभी तक जितने भी जोन की vacancy निकले हैं उसमें से कुछ ना कुछ सब में अलग रहा है। तो देखते हैं इस vacancy में क्या-क्या अलग है। तो दोस्तों, general competition departmental competitive examination filling of 25% of net requirement पर quota, assistant loco pilot technician 1 2 3 grade goods guard manager regarding rail board का जो डेटर था बीस छः को उसके रिकॉर्डिंग ये निकाला है। इसमें भी दोस्तों कोई मिनिमम सर्विस का मेंशन नहीं है, जितने भी न्यू कैंडिडेट हैं वो सब भर सकते हैं जिनका पीएफ नंबर आ गया हो तो। तो दोस्तों यहाँ लिखा हुआ application form regular and eligible employee RPF RPSF को छोड़कर सभी भर सकते हैं। आईसीएफ जो कोच फैक्ट्री है उसके भी स्टाफ यानी कि वर्कशॉप वाले स्टाफ भी सभी भर सकते हैं। इसमें डेट ऑफ पब्लिकेशन आज हुआ है और ऑनलाइन भी आज ही से स्टार्ट हो जाएगा, जबकि तीस आठ यानी तीस अगस्त को यह क्लोज हो जाएगा। आइए दोस्तों vacancy की डिटेल्स देख लेते हैं। पहला vacancy असिस्टेंट लोको पायलट का है। इसमें टोटल दोस्तों दो सौ चौंतीस vacancy है। ओबीसी छत्तीस, एसटी पैंतीस, एससी अंठावन और यूआर एक सौ पाँच। दोस्तों जिस टाइप से एक्सेप्ट की जा रही थी vacancy इस जोन से, उस टाइप की vacancy तो नहीं आई है। सबसे ज़्यादा पोस्ट असिस्टेंट लोको पायलट में ही है। दूसरी number technician three electrical power, इसमें कुल इक्कीस सीट हैं। Technician three electrical train lighting, इसमें उन्नीस सीट हैं। Technician three refrigeration and AC में इसमें टोटल बारह सीट हैं। तो दोस्तों इसमें एक और चीज़, इसमें ईडब्ल्यूएस नहीं दिया हुआ है। नॉर्दर्न Railway वाले में हम लोग देखे थे उसमें ईडब्ल्यूएस का भी सीट था, इसमें वो नहीं दिया गया है। उसके बाद बात किया जाए पांचवा नंबर टीआरएस में अच्छा खासा सीट है, बहुत अच्छा खासा सीट है, छियानवे सीट है। टीआरडी में उनचालीस सीट है। सीएनडब्ल्यू मैकेनिकल में आपको चौहत्तर सीट है। डीजल मैकेनिक में दो सीट, डीजल इलेक्ट्रिकल में तीन सीट, सिग्नल में जिसमें टेन प्लस टू वाले साइंस कैंडिडेट भर सकते हैं पच्चीस सीट है।
सिग्नल में इसमें दोस्तों अठारह सीट है, टेली में बीस सीट हैं, ब्लैक स्मिथ में आठ सीट, वेल्डर में दो सीट, ट्रैक मशीन में बारह सीट, ड्राइवर में दो सीट, कारपेंटर में एक सीट, मैसन में चार सीट, ब्रिज में दो सीट, प्लम्बर और पाइप फिटर में एक सीट। तो ये थी दोस्तों टेक्नीशियन की वैकेंसी। अब जूनियर इंजीनियर पद के वैकेंसी हम लोग देख लेते हैं। पहली वैकेंसी इलेक्ट्रिकल जनरल सर्विस से है, इसमें टोटल बारह सॉरी सोलह सीट हैं। टीआरएस में सत्रह सीट हैं, टीआरडी में पच्चीस सीट, मैकेनिकल में तेईस सीट, मैकेनिकल डीजल मैकेनिकल में दो सीट, डीजल इलेक्ट्रिकल में एक सीट, सिग्नल में चार सीट, टेलीकॉम में चार सीट, सॉरी एक पाँच सीट, पीडब्ल्यूए में तेईस सीट हैं, वर्क्स में आईडब्ल्यू में पंद्रह सीट हैं, ब्रिज में दो सीट, ट्रैक मशीन में पैंतीस सीट। तो सबसे अच्छा ज़्यादा सीट दोस्तों यहाँ जूनियर इंजीनियर में ट्रैक मशीन में ही है। उसके बाद बात की जाए दोस्तों C number goods train manager की पोस्ट की, तो ये देख के दोस्तों हँसी भी आ रही है, इतना कम पोस्ट, इससे ज़्यादा पोस्ट एक डिवीजन के एलडीसी कोटा एग्जाम निकलता है उसमें इस इतना उससे बहुत ज़्यादा वैकेंसी रहता है। इसमें टोटल मात्र सत्ताईस वैकेंसी है पूरे जोन में, southern Railway में पूरे जोन में मात्र सत्ताईस वैकेंसी, जनरल चौदह, एस सी पाँच, एस टी छः और ओ बी सी दो। तो दोस्तों ये थी पूरी वैकेंसी डिटेल। उसके बाद और वो देखिए मेन मेन पॉइंट इसमें क्या है। कैंडिडेट और para number 2.1, candidate should be a regular employee of Southern Railway of ICF. Candidate who resigned or transfer to any other railway from SR or ICF will not be considered eligible. यानी कहीं से म्यूचुअल ट्रांसफर अभी तुरंत वहाँ पहुँचा होगा तो वो अभी तुरंत एलिजिबल नहीं है इस वैकेंसी के लिए। आरआरसी मास दिया गया है, यहाँ यहीं से आप ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके बाद कॉमन नोट, इसमें नोटिफिकेशन जो सभी में दिया गया है वही दिया गया है दोस्तों। ये Railway बोर्ड भी सिलेबस वगैरह, स्टेज ई ऑफ एग्ज़ाम, आपकी एज कितनी रहनी चाहिए, एज आपका अठारह से बयालीस साल यूआर का, ओबीसी का अठारह से पैंतालीस, एसटी का अठारह से सैंतालीस। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया हुआ है। देखिए एक मेन चीज़ 5.0 में देख लीजिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बहुत बार मैंने ग्रुप में भी चर्चा किया था, कोई वीडियो में भी इसको मेंशन किया था। Candidate should be request minimum educational qualification indicated for the post of GDP notification from regional board university institute as on closing date for online application submission and the per a candidate should possess the requisite educational qualification the closing date of application the same should be also be endorsed in the service sheet of the employee. दोस्तों बहुत बड़ी खबर है यह।
कि यानी 30 अगस्त तक, 30 जुलाई से आज से फॉर्म जैसे डालना स्टार्ट हुआ, 30 अगस्त तक आपका जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है जिसके आधार पर ये आप यह फॉर्म भर रहे हैं, वो सर्विस सीट में एकदम नेसेसरी ऐड होना चाहिए, इसको मेंशन कर दिया है दोस्तों। Those awaiting result of the final examination, जो अभी वेट कर रहे हैं, यानी एग्जाम दे दिए हैं उसका वेट कर रहे हैं, वो फॉर्म नहीं भरे क्योंकि उनका फॉर्म ऐसे ही निरस्त हो जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे मैं परीक्षा दे दिया हूँ, केवल ये रिजल्ट आना बाकी है, तो यहाँ डायरेक्ट नियम मेंशन कर दिया है जो, जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं उनके लिए नहीं है। तो उसके बाद रिजर्वेशन के बारे में जैसा वो मिलता है C S T O B C को ये सब दिया गया है दोस्तों। बस यही मेन मेन चीज़ है। रिक्वायरमेंट प्रोसेस जैसा जैसा है ये सब तो Railway बोर्ड वाले notification में भी क्लियर किया हुआ था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर आप चेन्नई जोन से हैं तो आप लोग आज से या कल से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन सारा notification पहले चेक करके। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।